शुखा बिहादी ओम स्वस्ति प्रजाब्यापरिपालयन्ताम् न्याईये नमारेगेण गतं महीशा गोब्रा मडे ब्याह सुभमास्तु नित्यम् लोका समस्ता सुखिनो भवन्तो अखंड मंडलाकारं व्याप्त मेन चराचरं तत्पदं दर्शितं येना तस्मै श्री गुरबे नमाह समाद्रणी ये दर्शक व्रेंद इमेज च्यानल को सुभविहानी कारेक्रम्मार्फत आमे उपस्थीत बैस्याके का छूं आमे ले स्त्रिम्मद भगवद गीता को वारे में निरंतर बिचार बिमर्ष गरी राखे का छूं सास्त्र का विशयलाई हमे ले तिनको यथार्थ पक्षलाई जब भुजद चाऊं तिनको तियो बास्तविक पक्षलाई बोध गरी शके बचे आमरा ब्यवाहार हरू आमरा कारिय हरू अत्यंत सहज बन्छान। तेसे को निमित्त आमे ले सास्त्र को बोध गर्णु परछब। यहां अरजुन ले भगबान स्रेक्रिश्णला यहुटा प्रश्णसु दे। बंधन बाट मुक्ति को उपाय कर्म को त्याग बनींचा। तेस्ते तियाग गरने तो तियागी और सन्यासी मा यथार्थत हक्ये फरक्षा। येस किशिम को प्रश्ण अरजुनले गरे का थिये। और आमी तियाग बाट मुक्ष प्राप्ता करना सकींचा। जब कुनेईपनी बस्तु लाई आमीने त्यों बस्तु प्राप्ता करना सकींचा। कुनेईपनी लक्षय मां आमी पुगना सकींचा। तेस्प्रति आमी शमर्पित उनुपर चा। जब जहां तियों समर्पन को बाबना उनुँचा। जहां आशक्तिको बाबना उनुचा। तियों आशक्तिको बाबना उनुचा। तेसलाई बंधन मात्रै पारिदीन छा। जशरी युटा फ़लाम मां चुम्बक लगेर राखिदी शाके पची। तियों फ़लाम ले चुम्बक लाई ती टाशी रहन छ। तेहीं फ़लाम को बंधन मां चुम्बक पर्द छ। तेस्ताई आम्रा करम पनी। यदि त्यों विशयर करम लाई। तेस्वाट विशय लाई त्याग गरेर त्यों विशय बासना लाई त्याग गरेर जब। यदि आमी करममा प्रवृत्त वयों बने। त्यों करम बंधन को कारक बंधाई न। यदि तेहीं चुम्बक फ़लाम मां टाशिये जस्ताई। आमरा प्रत्य करम गर्दाखेरी त्यों करमको बासना त्यों विशय मां यदि आमी तिसे गरी रयों बने। तेहीं विशय ले आमी लाई बंधन मां पारी दिन छन। यसलाई सजीलों गरी आमीले छुट्ट्याउन शक्षों। बोद गर्न शक्षों। तेहीं यो बाबना को कुरावंचा इसमां। जब कुन बाबले कुन विचारले आमीले त्यों कारीयलाई ग्रहन करचों। तेहीं स्प्रतिकों आमरो दारणा कशरी निर्माण करचों। यदि भगवत प्राप्ति आमरो लक्षों छों। बने तेहां कुने प्राप्त और प्राप्त बस्तु प्रति। तेहां बिविन्न साधन अरू बिविन्न बस्तु अरू आमीले जसरी भगवान लाई और पन गरेका हुं। यदि ती बस्तु प्रति आमी आसक्त बने उं। तेहां बगवत प्राप्ति प्रति तेहां लक्षप्रति आमी प्रपृत्त बने नूं। तेहां केबल आपू लाई पनी भगवत प्रति समर्पन गरेरा। आपना संपृण कर्म लाई पनी तुदीयम बस्तु देवेस तुभ्यमेब समर्पितम केबल येस किशिम को भावना बाट कर्म गरें। तेहां न तो आशक्ति रहांचा, न अहंकार रहांचा, न अभिमान रहांचा। इब बस्तु बाट रहीत भायको ते कर्म, मात्रै तेहां केबल शमर्पन को भावनाउंचा, त्याको भावनाउंचा। तेसे न यहां बन्नुगो नही देह प्रिता सक्यम, त्यक्तुम कर्मन्यसे सतह, यस्तु कर्म फलत्यागी सत्यागीत्य भिदी यते। अब फेर यह उटा जिग्याँ सा यहां उपस्तितों जा। कि मनुष्य को यह जीवन नहीं कर्म को निमित्त प्राप्तगरे को बन्नियों। यह कर्म गर्ना को लागी प्राप्तबाई को जीवन। यो कर्म शरीर लाईता हमीले कर्ममा प्रभृत्त गराऊनू परने। तर फेरी सन्यास बने को कर्मको त्याग बनने परिवासा करदा खेरी। त्यस्तों अर्था करदा खेरी। अब यो कर्म को निमित्त प्राप्तवाय को यो शरीर आमी संपुर्ण कर्म बाट अलग होना सक्षाउंता, इस किशिम को प्रश्ण यहां उपस्थित होंच, तिस कारण बन्नु होंच, नही बेदेह बृता सक्थम त्यक्तुम कर्मा न्यसे सतह, पहिना यहां बुजनु पर्नेकुराखेशा बने यो कर्म को निमित्त बने को यो कर्म शरीर ले संपुर्ण कर्म हरुलाई त्यागर्न श्रम्भव छैना, किना बने तिनाई कर्ममा प्रबृत्त होनु नहीं, यो सरीर को धर्म हो, आमरो सरीर रामरा इंद्री अहरु, इनाई कर्ममा प्रबृत्त बही राखेका होनु चाना, रत्याही कर्म बाट ती संपुर्ण कर्म बाट त्यागरेर, कर्म बाट अलक बहीर, रहना लाई शंभव छैना, तिसकान कर्मा को त्याग गर्नु मात्रै त्यागी हो, कर्मा को त्याग गरी शके पाची, त्यों उद्क्रिष्टता प्राप्ता गर्ना शके इन छ, एस किसिम को बुझाई, त्यों बुझाई गलत हो, यहां तो त्याग बने रा केलाई बनियो था, आपई बन्नु बो यहां कि शंपुरुन कर्मा अरुलाई त्याग गर्ना शंभव छैना, तिसो बने त्याग केलाई त्याग गर्ने था, बंदा, यस्तु कर्म फलत्यागी, सत्यागी त्यभिदी यते, अब कर्मा को त्याग गरना संबाव छाइना किना बने कर्मा शरीर स्वाभाविक रूपले कर्मा मा प्रभृत्त बन्छा तेसेले कर्मा को त्याग गरना शंबब छई जो त्याग के को गरने बंदा जब हामी त्यो कर्मा गरी रह दा त्यो कर्मा को फल प्रती अमरों त्याग को भावना होनु पड़े जब कसाईलाई केई बस्तु समर्पनगर दय छाऊँ बने त्यो बस्तु प्रती आख आशकती उनुभाईना कि नहीं बने तुट वस्त उखेवल निमित्तों मात्रह यहां यवटा अनुकुलताले मेरो आजा आत्मा चा तर थीव वस्तcie व लिई अरगाको आत्मा जान चा पर शी अरगाको आत्मा जान चा तुट नित्यवस्त्वत्व यहीraph नaqu किवल तिहां उपस्तित भाय को मेरो कर्तव्य कर्म हो एस किशिम को भावना रत्यों बस्तु वा विशय प्रतिको आशक्तिको भावना लाई त्यागनु बने कई फाल को त्यागनु बने को अमरा अरेक किरिया कला परू आमरा कर्म हरू जब हामिले कल्याण को निमित्त कुने यहुटा सान अभिष्ट प्राप्तिको निमित्त मात्रे हुई ना अमरा प्रत्य कर्म महान ब्यक्तिले बुद्धिमान ब्यक्तिले अपना कर्म हरू अरू को कल्याण को निमित्त कर्म कर्द चाँ यदि केवल आपनो निमित्त मात्रे गरेको कर्मले आपूलाई यहुटा लाई मात्रे खुशी दीन्छा वने जब सबयको कल्याण को निमित्त गरेको कर्मले तेरही लाई तेले खुशी दीन्छा बेराईलाई तेसले संतुष्टि दीन चा आनन्द दीन चा तेरेई प्राप्ति मां युटा प्राप्ति को गणना कमुन चा किना वने जहां बड़ी प्रयत्नको अर्था रहन चा त्यों प्रयत्नको अभिष्ट प्राप्ति हुँँचा तत कर्म तेस्ता कर्म मां हमिले अभुलाई प्रव्रित्त बनावनु पर चा तेसले सन्यासीर त्यागी मां बिन्नता चा त्याग का बनी विविन्न प्रकृति अरू मां सात्विक त्याग राजस्त्याग रत्तामस्त्याग तेस्मद्धे किबल आमे कर्मा मां प्रव्रित्त बनने रत्यो कर्मा को फल रत्यो विशाय प्रतिको आसकती लाई त्याग गर्नू यदि तेस्प्रकृतिको त्याग मनुष्यमा छबने बास्तविक त्यागी तेयो सर्वे बबंत शुखिनह, सर्वे संत निरामया, सर्वे भद्राणी पस्यंतू, मा कस्चि दुकबाग भवेत, अजुरर को दिन शुबावोस, तन्यवाद नमस्कार, तपाइको आजमा स्वागच्छ म जोतिस आचारे नाराण परशाद बंडारी, संदै जही दैनिक पंचांगर राशी फलको साथ मा उपस्तित भही सकेको छुँ, सुरु गरम आजको पंचांगा बाटाओ आजबिक्रम संबद 2018, स्रावण शगते सनिबार, इसवी संबद 2023, जुलाई 22 तारिक, नेबाल संबद 1143, पिंगल नामक संबशर, शुरिया दच्छिनायन बर्शारितु, अधिक स्रावण शुकलपक्से पंचमिती थी, पुर्भा भालगोनी नच्छेत्र, दिवसो तीन बजे पछी उत्तर भालगोनी नच्छेत्र शुरु हुने छा, बरियान योग बद्राकरण, अनन्दाधियोग मा लूंबा योग रहेको छा, आजब चंद्रमा सिंग राशी मा बर्मण करने छान, आजबिहाना 9 बजे देखी, 10 बजे सम्मा राहुकाल रहने बायकाले, ते मेश रासी तेसे गरी पठन-पाठन को छेत्रारा बद्धिक कार्रे बाट अरुलाई, प्रभावित पारे राखना काम लाई सफलता तरफा लोई जाना शगी ने छा, तथा पी आजब दिनमा दामपत्ते जिवनमा, मनमुटाबर प्रेम जिवनमा अविश्वास को अवस्ता देखा प तेसे गरी सके सम्मा आजको दिनमा आर्थिक लेंदेन मा हिशाम मा तेस्था क्रिया कलाप मा सहबागी नहुदा खेरी अज़ठिक होने छ, तेसे गरी कुणे नया योजना पनी सके सम्मा आजा अगी नसारनु हला, तेसे गरी यात्रा को क्रम मा रा जोहिम पुण कार्रे हर गर्दा खेरी अत्यम्ते सावदानी रा सतरकता अपनाउनु परने अवस्था देखियेको छा रा अरुका कुरा काटने बानीले गर्दा खेरी मान सम्मानमा कौमी आउने अवस्था अथवा कसई बाट अपमानी तो अनु परने अवस्था पने आउना सक्षा अरुका कुराम अनावस्यक चासो नदिनु हला, तेसे गरी आजको दिनमा अरू को लहाई-लहाई मा लागेरा गरिये का काम हरू बाट पस्टाप को अवस्ता महसुस हुने छा, अथवा इस्तो काम मेले नगरेगो भायबने उन्तियो बनने, खालको इस्थिती आउन सक्ष काम गरता खेरी दे तेसे गरी आजको दिनमा मिष्ठान भजन प्राप्ती हुने योग बने रहे को चा मिथुन रासी हुने हरू का लागी समय अनुकुल राय को देखिन छा, आजको दिनमा व्यक्ति गत मात्र नवै सामाजिक कार्य मा समलगन ता बढ़ने छा, र मान सम्मान प्राप्त गर्न सक्गिने छा तेसे गरी आजको दिनमा अध्यन अनुसन्दान को कार्या, खोज मुलक कार्या, पठन पाठन को कार्य मा समलगन हुने व्यक्ति हरू का लागी पनी, स्वंचे अनुसार को उपलब्दी आता पर्न सक्ष, आर्थिक पच्छे का विविन्न अवस्थर हरू आउने सान, आय आ बिरदे हुने छा. अध्या धरू मा पनी पर्न पर्ने अवस्थार आउने छा, अत्या धिक स्रम को कारानले गरता खरी सारीरिक थकान बढ़ना सक्ष, तेसे गरी कसे बाट आलोचित उना सकने संभावना पनी रयको देखिन छा, सरकारी र प्रशाषनिक कार्य मा बिलंबता को अवस्था देख शिंगा रासी कन्न रासी हुने अरुका लागी आजगो दिन मध्यम खाल को रयको देखिन छा, आजगो दिन मा गरे का काम बाट आत्म गलाणी हुना सकने संभावना रयको देखिन छा, खर्चमा अत्याधिक बिरदी हुने छा, कषवी बाट आलोचीत्र अपमानित उनुपर्ने बैदेशिक छेत्रा का लागी गरियेक प्रियास, निरर्थक रहना सक्ष, तथा पी आजको दिनमा दाजु भाई को सहयक को कारणले गर्दाखेरी सामान्य काम हरू भाने बनने छन। तूला राशी हुने हरू का लागी समय अनुकुल रागो देखिन छ। आजको दिनमा प्रशाषनिक जमेला बाट मुक्ति पाई ने छ। शेवा मुलकर राजनितिक छेत्रा का व्यक्ति हरू का लागी विशेश अवसर को अवस्था देखा परने छ। आजको दिनमा शुखमा विर्दी हुने छ। बिला शिता का बस्तु हरू जोहोगार्ने मन लागने छ। पठन पाठन को छेत्रामा गतिशिल्ता देखिने छ। ब्रिशिक राशी हुने हरू का लागी समय अनुकुल रागो देखिन छ। आजको दिनमा लामो समय देखि बन्न वागी राएका काम हरू सुजारी हुने छन अथवा तेस्ता कारे हरू समपादन भईशाग ने छन। तेसे गरी जोखिम पुना काम मा पनी शफलता हाता पारना शगी ने छ। आजको दिनमा स्वास्तिय अवस्ता अनुकुल रहने छ। कुरा कातने व्यक्तेरू अभईपशाडी परने छन। परतिश परधात्म कारे हरू मा परतिश परधिलाई पराजित गर्रा आफु अगाडी अउना शगी ने छ। धनुरासी धनुरासी हुने अरुका लागी समय मद्यमखालको रायको देखीन छ। आजको दिनमा घरायासी मनमुटाव उत्पन्न उनसक्ष दामपत्ते जीबनमा खटपट देखा परने छ। प्रेम जीबनमा उतार चड़ाप आउने छ। आजको दिनमा अरुलाई दिएको कुरा अथ हआऊ अरुलाई दिएको भचन पुरा न गरदाख्यरी आलोचीत बहिने छ। तेसे गरी बेशूरे बानिले गरदाख्यरी अना हाक मा दुखंपाईने छ। मकर रासी माकर राशी उनेरुका लागी समय प्रतिकुल रागो देखीन छा, आफुले रामरे शोंचे पनी नकराहत्मक सोंच अरू सोंचने ब्याक्ति अरू देखीने शन, तेसे गरी तपाई का खुट्टा तान्ना खजने ब्याक्ति अरू अत्ते शक्री भायरा लागने शन, जोखि कुल खर्चमा विर्दी हुना सकने आर्थिक संकटले सताउने समस्या बनी आउना सक्षा एस्तरफा चनाखो हुनु वाला कुम्भ रासी हुने अरू का लागी समय अनुकुल रायको छा, आजाको दिनमा पुराना मित्रहरु संगा को मिलान हुने योग रायको देखीन चा, तेसे गरी बिगत को कमजरीलाई सचार अगाडी बढ़ना सकीने छा, नया काम को शुरुआत गरना सकीने छा, आजाको दि कुम्भ रासी हुने अरू का लागी आजाको दिनमा खर्चमा व्रदी भायपनी तेसले पविश्यको लागी राम्रही मुग का देखाउने छा, आजाको दिनमा आकस्मिक रूपमा दन आउने छा, तेसे गरी स्वंच्दै नसर्चे का व्याक्ति बात्रा अनपेचित विश्वांस गरने छन, विश्वांस गरी एका व्यक्ति रूपाट थोप्रई सहयक अपेचित सहयक प्राप्त करना शकी ने छा, योत थियो तपाईको आजा अंतरकत रहेरा बार वट रासी हरू मां ग्रहा हरू को प्रभाव के कस्तु रहने छा बनने बारे मां संक्छिप तरुप मां तेसको जानकारी प्रस्तुत करें रासी फल मां बताईयेको जुन ग्रह जनित फल छा, तेसलाई प्राप्त गरना को लागी आमरा कर्मा हरू को निरना एक र अहम भोमी का रहने भायको हुनाले गर्दा खेरी, कर्मा प्रती प्रती बद्ध भायरा अगाडी निदा हुन्छू, नमस्कार इजो आस्ती कारिक्रमारूमा ting रुव्हां, स्र्वण, किर्तननन ten Va हुने इसमारनन पातसे बननन listen क रचन अ बननन राक्यां निदाश्यम शोख्यात्म बेदनन अव द excludingUST आप दाख्या क्ष law Anit the power can tell sometimes वन्य छ relating्यान को लोनारे को सभस्त, जो यतल मैं रहे हान्य जल्ग कि लेगा से टीए मौत buna जल्मूनेंग कि सहने कि participation बहारे को बहारी है कि अध कि यतल मालै जिए जल्मु कि अधुदध टीए, प्वास कि अध्य आ कि शेख scrututh speaking. मुल्य, दाष्य भाव बाद दरती दाष्य भाब, मेरो पुजा भरेप्रकार पुजा होंजुँ, दो लगा भीशिंमादू डुजा होंजुटर, भरेप्रकार पुजा होंजुञुडुग कुरह भरेट, शरीर अर्दनारी श्वर्एश्वाय का रानु liberundi, पड़ आयल थेल दिपक्क महत्व पद्पुरान गरियागेगाज चाहिएगाज प्रजोली थेल तुलसी को दाहदवार रजोली करेगाज यहुड़ाज दिप बालेको लाहागाउ करुण बालेको भाल मिल चेड़ी बख्ष्ण क्वाथ आज़ अमरस्त जास्टमा रफम्हें तैसकारनली Śravanam, Kirdanaam, Bandhanam, Dakhyaya Atma, Nivid Beverly दस्यवाम प्रहु स्यवे जित्त दसके fuyan स्यव्पको, Śyव्पको, Śyव्पको, Śyव्पको स्यव्पको, Salem Hopshop अधिने को परिपेक्षमा द्हर्म लोपतता वायको चाहिना तर धर्म क्या सब अनिभग्षिंच बना मैंशेले आपनों ब्यपार बनाएगे अनिभव भ्यपार बनाएग नभर माँ ठीके जगारी खाहँन अनियो जशले भग्ति गर्षा जले बहग्वान का मैमार उस्वण गर्षा, शेवा गर्षा, तेस ता अब्यग्ति अरु बने उनियर लाई भग्ति ले काई बने भग्ति बने रोटिने अब प्रिता सुले कहत यह प्रभु मला केई बिनित जाइए ला क्वासरी बंदोस्वाजी को अहम हरे तब पादाइक मुला दाशानु दाशो ववित्तास्निवोया मनस्मर्यता शुपतर एगुणास्ते गिनिदवा कर्म करो तु क्याया यह प्रभु कहतो सुलोक यह सुलोक यह सुलोक यह सुलोक यह बंदो होजया कोर क्यो हो अन्न यह संशार यह वड़ाचेनी बिच्चित्र हो यह संशार बने को सागर हो कोगोभसं वद्नाकरी संपुर्न कुरा हुँँच हीरा मोती मटी माडी माडीक्या रूवी यता पाड़ी कैश्यक ची संपुन पथरा व भर मुणन तो भीक्ति गर्ष जिगरन लुटष बार जाए कोई ब्यग्तिगर जीकरन लुटष बार तेहां जेचिस भने वनी किना बना खरी तयो भने को पवित्र भूमी राजा बर्माजी आपने लाई बनुनुको तेहां का भाग्त बनी शारे धरम करम कर दे का आता विश्वासी लाँ तेस कारणली भग्ती में सवय वन्दाथूलू विश्वाश्को खेलोंच। स्राबनम किर्तनम विष्णु स्मरनम पाधस्यवनम अर्चनम बन्दनम दाख्य दाष्वाब। सख्यात्मानि वेदनम अव यदी मौ परमात्माको दाम्मा जान चाहंचु बन्देखिए। क्ये गर्णु पर शता बन्ना खेरी। भग्ती को लाइन चाहिक्या सता बन्ना खेरी। यो विष्व ब्रह्मान बादरने माथी उठनी यवड़ा पाटो। अनि सख्यभाद दाश्यभाद यो पन यवड़ाचे नी बिदी हो। को वाज्भा विष्व होये कैंप इंटा सम्राठी नी डार्म कि आवाध्यान टार्मी को फिक अवड़ाद है। आसरे विःटाली। अग्यारी कि वहां विष्काटताई डिर्गेड़ाया विद्ग परमात्माथ आड़ा गानि शुक्राइट अप्रियू सिर्वाइट heeft अभूरा है है ताहरी वहैँ हरा है control । देसी है वी आपके हमेिछे उर वीठेट प्रयोग माले ओंप्रयोगthose पार जिया नहीं तो भी वीठेट रचाएंग ब्रायोग बनने कुःवुष्तो तो भीज तो, नहीं है देने प्रागती साइवा, इसलाम रहल सब्सक्ताइब फ्रागती ऐन्या, उन्हें प्रागती सब्सक्ताइवanda धुसके, प्रागती से उन्नाथे प्रागती करने लिगे इस फ discussions में परमात्मallas प्रशन्धा पारे प्रत्योंधें और उ सट्कियों आप बिष्णु देवानाम यता धरमसनातना ना मुलवाने को विष्णू एकलोट जाले रहागार, फॉल, डादी पुष्प काया लोंच है, तो पीपाल को ब्रिक्ष हमा, ओम शिवाया ओम सम्स्राभाइ मे भनेर, फेदमा त्या कर अग है नच तो चले तो शम्पूल वह रही भरा हो जहां आप पादम अखेर नी बहा ना, फुल मा आखेरे नी बहा ना, फर्न मा रा आखेरे नी भायने। तवस कारणले भग्तीगो मयमा वनेगो धरै हुजायाइ उच्छायाईजु अजल वरागोफो नहीं सभागवब अजिक रना डिली को है् खाहम आसे हमागवी भागोषण वो लैदू कर दो कि अखे क्यू6 कर सो अगार ना她 पाहमार भागोफो लागवावी जाय अजवार ना kafka Αफ्मावा टार टुमियाप दो मेरे बाड़ कि मनमें बिडिनी भादने दाके रहते हैं, मनमें बिरनी भावबरू पनी करूआ करूआ कोने ची जरूरू ना चौरूम, तो कहा रहता है, है , तो करी परमात्में लिद्मा बाट पने भ्यादम, जाना भराम खुल चाना बिलाई भाड़ अविछ! ढ़ कियो द्होगित खω रखिश्छा गुळी भाषिदय संवल दोग तै्टने पनी certain, उंने तो संवल उने मने को ना खुली लेघा शाज जाजिए से नारायन को नाम को नाम को नंआ खाली लिन्गल बननी कुरा हो, किसले अहर निष्लिंच, किसले बहतालिंच, किसले उठतालिंच, किसले क्ये गर्दालिंच तेस कारण ले यो नवदा भग्ति भने को स्रीमद भागवद को मा पुरान को देराई रामरु प्रसंग तेस कारण ले अरे स्वजन भग्तपरिन यो भग्ति मारगलाई हम ले स्वाई उजायकरत करनू पर्षण रहा हम्रो यो इस्थान तेस्ट शमयाज को चाहिं हम ले चानी परीबर्तन करनू पर्थए जैस्त्री आदी जैस्त्री किस्न रहा हम्रो इस्ट्री किस्ट्री किस्ट्री किस्क्षान पर्षण है